हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग। तो एक बार फिर से स्वागत है आप लोग का एक और नई वीडियो में, जिसमें मैं आप लोग को Prisma 3D के हर एक टूल के बारे में आप लोग को बताऊंगा, ताकि आप लोग animal crossing fountain का जो वीडियो है बहुत ही आसानी से बना पाओ। बहुत लोगों का कमेंट आ रहा था कि Prisma 3D के ऊपर मेरे को फुल डिटेल आप बताइए, हर एक टूल्स के बारे में कैसे यूज़ होता है। तो उसी चीज़ के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, हर टूल्स के बारे में बताऊँगा आप लोग को, ताकि आप लोग animal crossing fountain जब बनाओ तो आपको कोई भी परेशानी ना हो और एक अच्छा तरीके से आप लोग अपना animal crossing fountain बना पाओ, कुछ थोड़ा ज़्यादा क्रिएटिविटी आप लोग दिखा पाओ। इसीलिए मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। और जो लोग भी चाहते हैं कि मैं अपना animal crossing fountain सिर्फ और सिर्फ अपने मोबाइल से बनाऊँ, तो ये वीडियो उनके लिए है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच करना और मेरा पहले का जितना वीडियो है उसको भी ज़रूर चेकआउट करना। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। और ये मैं अपना Prisma 3D open कर लिया हूँ और बीच वाला जो है प्लस का आइकन, उससे आप न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हो। और ये प्रोजेक्ट का ऑप्शन जो है, इससे आप जितना प्रोजेक्ट बनाए हुए होगा यहाँ पर शो करेगा। और ये जो ट्रेनिंग वाला ऑप्शन है, यहाँ से आपको दो ट्रेनिंग देखने को मिलेगा, जिसमें आप मूव और एनिमेशन थोड़ा बहुत सीख सकते हो, लेकिन उसके लिए मैं हूँ, उस टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर प्लस आइकन पर मैं क्लिक करता हूँ, एक न्यू क्रिएट कर लेता हूँ। और यहाँ पर तीन साइड्स होते हैं guys, X, Y and Z. ये सारा थ्री डी मॉडल ऐप, ऐप जितने होते हैं सब में ये चीज़ मिलेगा आप लोग को। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं अपने स्क्रीन के ऊपर। आप एक फिंगर से अगर इसको मूव करोगे तो ये 360 रोटेट होकर मूव करेगा आपका। अपना जो भी मॉडल बना रहे हो उसको रोटेट करके देख सकते हो आप हर एंगल से। तो ये काम होता है एक फिंगर से टच करके घुमाने पर और रोटेट करने पर। और अगर आप दो फिंगर से आपको इसको जूम इन जूम आउट कर सकते हो, दो फिंगर का यूज़ करके देख सकते हो, जैसे कि ये हो रहा है, जूम इन जूम आउट कर सकते हो दो फिंगर से अपने। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड टॉप कॉर्नर पर आप देख सकते हो बॉक्स का आइकॉन बना हुआ है, वहाँ पर आप अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आप लोग को, कैमरा, लाइट एंड बहुत सारे ऑब्जेक्ट देखने को मिल जाएंगे, जैसे cube, sphere, cylinder, plane, pyramid, text and more. More option पर क्लिक करोगे आप तो इसमें बहुत सारा चीज़ ऑलरेडी पहले से आपको मिलेगा, जिसको आप फ्री में यूज़ कर सकते हो अपना मॉडल के हिसाब से, जो भी आपको रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। आप जैसा ये मॉडल बना रहे हो, अगर इस चीज़ का ज़रूरत है तो आप इसको ले सकते हो। तो बॉक्स वाले आइकन पर फिर से मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर से मैं एक ऑब्जेक्ट ले लेता हूँ ताकि आप लोग को समझ में आए। तो मैं एक क्यूब ले लेता हूँ यहाँ पर से, और यहाँ पर देख सकते हो जहाँ पर एरो मेरा मार्क कर रहा है, यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा मैं तो एक एरो टाइप का तीन एरो आ जाएगा आपका, एक्स वाई जेड, जैसा कि मैंने आप लोग को बताया था। रेड वाले से आप इसको रे लेफ्ट एंड राइट इसको मूव कर सकते हो आप लोग, जैसे कि देख सकते हैं लेफ्ट एंड राइट रेड वाले से आप मूव कर सकते हो, और ब्लू वाले से आप अप एंड डाउन इसको मूव कर सकते हो।
और ग्रीन वाला जो एरो है इससे आप हाइट अप एंड डाउन कर सकते हो, इसका हाइट जो है उसको अप एंड डाउन कर सकते हो आप लोग। और यहाँ पर जो एरो है ये अंडू और रीडू के लिए काम आता है। जैसे कि आपका कुछ गलत हो गया है तो उसको अंडू कर सकते हो या फिर रीडू कर सकते हो। तो मैं अंडू कर लिया हूँ सारा चीज़ को। और आप डायरेक्ट क्यूब पर क्लिक करोगे तो वो आपका ऑब्जेक्ट सिलेक्ट हो जाएगा। और अगर आपका बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्ट हो जाता है, आप यहाँ पर सिलेक्ट नहीं कर पा रहे हो, तो ये साइड में आपका सारा ऑब्जेक्ट का नेम आ जाएगा, यहाँ पर से भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। और ये वाला जो अपना आइकॉन है ये रोटेशन का काम आता है। अपने अपना जो ऑब्जेक्ट को जो हम लोग रोटेट कर सकते हैं, जैसा चाहे उस टाइप का रोटेट कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग रेड वाली लाइन को अगर नीचे की तरफ डाउन करोगे तो अपना क्यूब जो है इस तरफ को रोटेट होगा, जैसा कि देख सकते हो। और अगर ऊपर करोगे तो उस साइड में रोटेट होगा आपका। और ग्रीन वाला के भी वही काम है, ग्रीन वाले से भी आपका रोटेशन ही होगा। आपको जैसा आपका ऑब्जेक्ट को रोटेट करना है उस हिसाब से आप अपने ऑब्जेक्ट को रोटेट कर सकते हो। ग्रीन, रेड एंड ब्लू हर चीज़ से आपका अलग अलग एंगल से वो रोटेट होता है। अब बात करते हैं हम लोग ये वाले आइकॉन के बारे में। ये एक्चुअली में हम लोग का आपका रिसाइज करने का जो है आइकॉन है। इससे हम लोग अपना स्केल बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, बोलने से रिसाइज कर सकते हैं, बड़ा छोटा लंबा चौड़ा हर कुछ कर सकते हैं इससे। जैसा कि देख सकते हैं, इस पर क्लिक किए तो कुछ इस तरह का अपना आ गया है। रेड वाले को क्लिक करेंगे तो आपका इस साइड को आपका राइट से लेफ्ट की तरफ आपका ये चौड़ाई होगा, और ब्लू वाले से आपका अप एंड डाउन होगा, और ग्रीन वाले से हाइट में जाएगा ये। तो इस तरीके से आप इसको लंबाई चौड़ाई जैसा देना चाहते हैं अपने ऑब्जेक्ट को वैसा दे सकते हैं इस आइकॉन को यूज़ करके। रेड या ग्रीन वाले को आपको टैप करके रखना है और इसको स्लाइड करते हुए जाना है आप लोग को, तब जाके ये अपना अपना साइज चेंज करेगा। अब यहाँ पर से मैं एक काम करता हूँ, अपना बॉक्स पर क्लिक करके सारा ऑब्जेक्ट मैं यहाँ पर लेकर आ चुका हूँ। ऑब्जेक्ट के ऊपर आपको टैप करके रखना है। टैप करने पर कुछ ऑप्शन नीचे में आएगा और वहाँ पर आपका रीनेम का भी ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर से आप अपना ऑब्जेक्ट को चाहे तो नाम भी दे सक-, दे सकते हो। अगर आप कुछ बना रहे हो, कुछ ह्यूमन बना रहे हो तो उसका हेड अलग, लेग अलग और आपका हैंड अलग करना चाहते हो तो उस हिसाब से आप नाम भी दे सकते हो, हर चीज़ का ऑब्जेक्ट का नाम भी दे सकते हो। ऑब्जेक्ट के ऊपर टैप करके रखोगे तो कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे बहुत सारा चीज़ मिल जाएगा, name, copy, group, hide and delete, ऐसा बहुत सारा ऑप्शन, मतलब ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आप लोग को। आप चाहे तो एक ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके रखिएगा और कॉपी का ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे तो ये ऑब्जेक्ट आपका कॉपी हो जाएगा। आप मैं इसको थोड़ा सा मूव कर के दिखाता हूँ। रेड वाले से मैं थोड़ा सा इसको इधर को आपका लेफ्ट की तरफ खींच देता हूँ, देख सकते हैं ये कॉपी हो चुका है हमारा। तो इस तरीके से आप कॉपी भी कर सकते हैं अपने ऑब्जेक्ट को। और बहुत लोग बच्चों के लिए ए बी सी डी वाला जो अपना वीडियो बनाते हैं यहाँ पर से वो भी बना सकते हो आप लोग। जैसे कि देख सकते हो योर टेक्स्ट वाला जो अपना इसमें टेक्स्ट वाला जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करूँगा मैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो कुछ ऑप्शन आ रहा है आपका थ्री डी टेक्स्ट। यहाँ पर टेक्स्ट को आप लोग एडिट कर सकते हो, ए बी सी जो लिखना है आपको लिख सकते हो। मैं यहाँ पर लिख कर दिखाता हूँ आपको, इसको हटा देता हूँ मैं, यहाँ पर ए लिख देता हूँ मैं।
तो ये हमारा ए लिखा आ चुका है। अब यहाँ पर से आप चाहे तो आपका इसका फ़ॉन्ट वगैरह भी चेंज कर सकते हो। वहीं पर नीचे में ऑप्शन है फ़ॉन्ट का भी, यहाँ पर से आप फ़ॉन्ट जो जैसा लेना चाहो आप उस टाइप का फ़ॉन्ट ले सकते हो। और नीचे में देख सकते हो कुछ मटेरियल का ऑप्शन आ रहा है ठीक उसी का नीचे, तो यहाँ पर से आप लोग कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हो इसका। जैसे कि मैं कुछ भी कलर ले लेता हूँ, यहाँ पर कलर के ऑप्शन में जाकर यहाँ पर कलर चेंज हो जाएगा आपका, जैसा आपको कलर रखना है। और उसी का ठीक नीचे में आप लोग को टेक्सचर देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर से आप कुछ भी एक्स्ट्रा टेक्सचर लगा सकते हो, ग्रास वगैरह, वुड वगैरह, कुछ भी आपको इमेज है पड़ा हुआ है उसको लगा सकते हो, ये पूरा टेक्सचर में तब्दील हो जाता है। और यहाँ पर आपको ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर सिर्फ आप चाहे तो आप इसका अपना जो ऑब्जेक्ट है उसका रिसाइज कर सकते हो, जिसको हम लोग स्केल बोलते हैं। आपका स्केल भी एक्स वाई जेड जो होगा, आपको जितना बड़ा छोटा रखना है इसको भी रख सकते हो आप लोग। और आप अगर आप लोग नहीं इसको यूज़ करना चाहते हो स्केल को, तो सिंपली यहाँ से भी आप लोग कर सकते हो रिसाइज। अब बात करते हैं हम लोग इस थ्री लाइन के ऊपर। थ्री लाइन पर जैसे ही क्लिक करोगे आप लोग तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन आप लोग को देखने को मिल जाएगा, home, save, render, three D import, three D export and help. Home से आप फिर से आप होम पे चले जाओगे जहाँ से पहले मैं स्टार्ट किया था, और सेव के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका जो प्रोजेक्ट होगा पहले आपको सेव करके उसका एक प्रोजेक्ट क्लियर क्रिएट कर लेना आपको, कुछ भी नाम दे करके, मैं कुछ भी नाम दे देता हूँ इसको, मैं न्यू ही कर देता हूँ, ओके करता हूँ। तो यहाँ पर सेव का ऑप्शन है, इसको सेव कंटिन्यू आप लोग को हर थोड़ा थोड़ा देर में सेव करते रहना ताकि आपका प्रोजेक्ट सेव रहे, आप कुछ भी कर रहे हो तो वो वापस लॉस ना हो आपका। और यहाँ पर देख सकते हैं रेंडर का ऑप्शन है उसी का नीचे, तो रेंडर पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का आप लोग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर रिमूव वाटर मार्क जो है, यहाँ पर से आप लोग इसका जैसे कि ये देख सकते हैं वाटर मार्क है, इसको रिमूव कर सकते हो। और यहाँ पर 1080 पिक्सल में आप सिलेक्ट करके इसका फ्रेम रेट भी आप चाहे तो चेंज कर सकते हो, लेकिन मैं 30 पर ही रहने दीजिएगा, वो ज़्यादा बेटर रहता है। और यहाँ पर एक और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आप लोग को। यहाँ पर से आप चाहे तो अपना थंबनेल का इमेज जो है आप यहाँ से भी निकाल सकते हो। जैसे कि मैं क्लिक किया उस पर ऊपर तो कुछ ऐसा ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। साइड पर ये करिएगा, साइड करिएगा इसको, तो यहाँ पर सेव टू गैलरी का ऑप्शन है, वहाँ पर से आपका एक इमेज सेव हो जाएगा। आप जो भी प्रोजेक्ट बनाया होगा उसका एक इमेज सेव हो जाएगा आपके गैलरी में। और आप रेंडर के ऊपर क्लिक करोगे तो आपका प्रोजेक्ट जो है रेंडर होता रहेगा। आप जो उसमें जो चीज़ भी लगाए हुए होंगे एनिमेशन वगैरह सारा कुछ इसमें आ जाएगा। आपका वीडियो बना बनाया हुआ इसमें से निकल जाएगा आपका। जैसे कि देख सकते हैं मेरा रेंडर हो गया है। यहाँ पर सेव टू गैलरी का ऑप्शन आ रहा है, सेव टू गैलरी पर आप क्लिक कर दीजिएगा, आपका जो वीडियो है सेव हो जाएगा आपका गैलरी में। आपको बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है, काइन मास्टर में जा करके अपना जो भी एक्स्ट्रा पार्ट हो चुका है उसको सिर्फ कट करके ज्वाइन, बाकी वीडियो को ज्वाइन कर दीजिएगा।
अब फिर से मैं थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो रेंडर के नीचे थ्री डी इंपोर्ट का ऑप्शन है। यहाँ पर से अपना ऑब्जेक्ट जो है, अपना जो भी आपका एनिमल्स वगैरह या कुछ भी आप यहाँ पर से इंपोर्ट कर सकते हो। तो मैं एक इंपोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर से मेरा एक डक जो था पहले प्रोजेक्ट में बनाया हूँ, तो डक को मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। आपका एनिमेटेड रहेगा, अगर आपका डक जो जो भी है एनिमेटेड रहेगा तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा आपको, चाहे तो यस करके आप उसका एनिमेशन भी यहाँ पर ला सकते हो, नो करके सिंपली आपका सिर्फ ऑब्जेक्ट आएगा, आपका सिर्फ डक डक आएगा एनिमे विदाउट एनिमेशन। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं मेरा आ चुका है डक। अब इसको मैं थोड़ा सा मूव करके इधर लेकर आ जाता हूँ। इस तरह से आप अपना एनिमल जो है, एनिमल बर्ड कुछ भी आप अपना ऑब्जेक्ट जो है जो पहले से डाउनलोड करके रखो रखे हो आप, उसको इंपोर्ट कर सकते हो कुछ इस तरीक़ा से। और Prisma 3D में जो आपका फाइल जो सपोर्टेड है वो है आपका O B J, F B X, G L B, ये सब फाइल जो है आपका सपोर्टेड है आपका Prisma 3D में। और अपना ऑब्जेक्ट को मैं सिलेक्ट करता हूँ, या इस पर क्लिक करूँगा क्यूब के ऊपर, या तो इधर से मैं कर सकता हूँ। क्यूब पर इसको क्लिक करूँगा तो कुछ इस तरह का ऑप्शन इधर देखने को मिल जाएगा आप लोग को। मटेरियल एंड ट्रांसफॉर्म, मटेरियल के ऊपर जैसे ही क्लिक करूँगा मैं तो यहाँ पर से कलर, टेक्सचर, बहुत सारा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पर फर्स्ट जो है ऑप्शन आपका कलर, यहाँ पर से आप चाहे तो अपने ऑब्जेक्ट का कलर वगैरह चेंज कर सकते हो। मैं अपना पिछले वीडियो में बहुत बार ये चीज़ के बारे में बता चुका हूँ, कलर एंड टेक्सचर के बारे में। तो सिंपली कलर वाले ऑप्शन जो है उससे अपना ऑब्जेक्ट का जो है कलर चेंज कर सकते हो आप लोग। और टेक्सचर जो है अपना टेक्सचर मैं अभी आप लोगों को करके दिखाता हूँ कि आखिर टेक्सचर का क्या काम है। तो टेक्सचर वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पर से आप लोगों को कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा। यहाँ फाइल में जा करके आपके पास कुछ भी इमेज वगैरह हो, जैसे कि मेरे पास मैं ढूंढ लेता हूँ, कुछ इमेज होना चाहिए मेरे पास, मैं कहाँ पर डाउनलोड में शायद होगा, तो डाउनलोड में मैं जाता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास ब्रिक्स का कुछ इमेज है। ब्रिक्स को जैसे मैं सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं अपना जो क्यूब था पूरा ब्रिक्स की तरह वो हो चुका है, एक एक वाल की तरह दिखने लगा है। तो इसी तरीके से आप लोग भी किसी चीज़ को टेक्सचर देना चाहते हो तो उस चीज़ का इमेज है आप लोग के पास, तो उसे आप लोग टेक्सचर कर सकते हो आप लोग। तो अपना जो क्यूब है पूरा ब्रिक्स की तरह लगने लगा। और अपना जो यहाँ पर और एक ऑप्शन है आपका रिफ्लेक्शन, इसका पूरा यूज़ तो मेरे को पता नहीं है, लेकिन जहाँ तक मेरे को लगता है कुछ चीज़ को रिफ्लेक्ट करने का काम आता है आप लोग का। जैसे कि मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ इसका, इसका पूरा जानकारी मेरे पास नहीं है, लेकिन वैसे मेरे को ज़रूरत भी नहीं पड़ता है इस चीज़ का। तो ये देख सकते हैं हल्का फुल्का रिफ्लेक्ट जैसा लगने लगा है। ये किसी चीज़ को कुछ और चीज़ से इसमें सिलेक्ट करने का होगा, मेरे को पूरा यूज़ पता नहीं है इसका, इसलिए मैं आप लोग को अभी बता नहीं रहा हूँ। मैं जल्दी पता करता हूँ इसका क्या यूज़ है, मैं चेक करता हूँ। और उसके बाद है आपका ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन। यहाँ पर से आप ट्रांसपेरेंसी के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का आप लोग को ऑप्शन देखने मिलेगा। यहाँ पर से जो आपका लाइनिंग दिया हुआ है इसको अप एंड डाउन कर सकते हो। डाउन करोगे तो आपका जो ऑब्जेक्ट है वो थोड़ा थोड़ा करके ट्रांसपेरेंट होने लगेगा। आप जितना ट्रांसपेरेंट करना चाहते हो किसी ऑब्जेक्ट को तो यहाँ से कर सकते हो। ट्रांसपेरेंसी का वही काम है। अब सीधा चलते हैं अपने नेक्स्ट टूल्स के ऊपर, जो कि है ये सब जो टूल्स है इसके बारे में मैं बताऊंगा आप लोगों को। तो फर्स्ट वाले को जैसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर कुछ और ऑप्शन मेरे को देखने को मिल जाते हैं। तो अपना ऑब्जेक्ट को जैसे सिलेक्ट करूँगा तो ये विजिबल हो जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं सारे कॉर्नर में मेरा जो है ऑब्जेक्ट का एक लाइनिंग सा आ गया है। यहाँ पर हर चीज़ अलग-अलग तरीक़ा से सिलेक्ट हो रहा है। जैसा कि देख सकते हैं चारों तरफ से मेरा अलग-अलग तरीक़ा से सिलेक्ट हो रहा है अपना ऑब्जेक्ट। अब मैं इस वाले आइकॉन पर जैसे ही क्लिक करता हूँ तो ये एक हमारा हमारा जो है ऑब्जेक्ट के ऊपर कट लगाता है। जैसे कि मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, इसको सिलेक्ट किया हूँ और इसको मैं एक तिरछा तरफ से अपना क्यूब का जो वो कर देता हूँ और यहाँ पर ओके मार देता हूँ। तो देख सकते हैं कट लग चुका है इसके ऊपर, देख सकते हैं बाकी कहीं से नहीं लगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर से लगा है। तो इसका इसका काम है आपका ऑब्जेक्ट को कट लगाने का, जैसा कि देख सकते हैं। अब जो इस वाले टूल्स का आप लोग को बताता हूँ, ये टूल्स क्या काम आता है। जैसे कि देख सकते हैं मेरा कट लग चुका था और उसके ऊपर मैं क्लिक किया हूँ और इसको मूव किया हूँ तो देख सकते हैं सिर्फ वो पार्ट जो है अपना वो मूव हुआ है और कोई से मूव, ये बेसिकली जो पार्ट आप सिलेक्ट करके रखेगा सिर्फ उसको मूव करेगा और किसी चीज़ को भी आपका मूव नहीं करेगा। सिर्फ देख सकते हैं जो मैं इसको अंदर भी ढकेल सकते हो चाहे तो आप देख सकते हैं रूम टाइप का बन चुका है, खाली गैप बन चुका है अंदर में। तो आप किसी चीज़ को भी कट लगा के इससे मूव इसको निकाल सकते हो, चाहे तो अंदर कर सकते हो। इसका काम है सिर्फ मूव करने का। जैसे कि जिस जिस टाइप का मैं दिखा रहा हूँ उस टाइप का आप लोग मूव कर सकते हो, जैसा भी आपको चाहे तो एक चेयर वगैरह बनाना है तो इसको मूव करके अप एंड डाउन कुछ भी कर सकते हो। अब मैं इस वाले टूल्स के बारे में आप लोगों को बताता हूँ ये का, क्या काम करता है। आप जब भी इसका कट लगाओगे तो ये चारों तरफ से आपका कट लग जाएगा, आपका ऑब्जेक्ट का चारों तरफ से, ऊपर नीचे दाएं बाएं चारों तरफ से आपका कट लग जाता है। एक स्क्वायर टाइप का कट लगाता है ये, जैसा कि देख सकते हैं आप, मेरा चारों तरफ कट लग चुका है। तो जब जब आपको कट लगाना हो तो आप उसको उस आइकन को आप क्लिक करिएगा, उसके बाद कट लगाइएगा तो कट लगेगा उसका। जैसे कि मैं एक और कट लगा लेता हूँ उसके ऊपर क्लिक करके, तो ये एक और कट लग चुका है मेरा। देख सकते हैं आप चारों तरफ मेरा एक एक छोटा छोटा बॉक्स टाइप का बन चुका है मेरा, सिर्फ ऊपर से। इधर से भी मैं अगर करना चाहूँगा इस साइड से तो इस साइड से भी मैं कर सकता हूँ, रूबिक क्यूब जैसा बना सकता हूँ इसको।
अब मैं आप लोग को इस वाले आइकॉन का जो क्रॉस वाला जो आइकॉन है इसके बारे में बताता हूँ। ये डिलीट करने का काम आता है। जैसे कि मेरा जो सिलेक्ट किया हुआ आइटम जो है, सॉरी मेरा सिलेक्ट किया हुआ जो क्यूब का जो है एक पार्ट, उसको सिलेक्ट किया और इस पर क्लिक किया हूँ तो वो पार्ट मेरा डिलीट हो चुका है। जैसे कि मैं इस पर सिलेक्ट किया हूँ, डिलीट किया हूँ तो ये मेरा पार्ट डिलीट हो चुका है और अंदर का सारा चीज़ खोखला हो चुका है, देख सकते हैं। तो आप कट लगाने के बाद उस उस चीज़ को पर्टिकुलर उस जगह को आप सिलेक्ट करके रखिएगा और कट वाले निशान पर अगर आप क्लिक करते हो तो वो चीज़ आपका डिलीट हो जाता है। तो ये चीज़ काम था ये चारों ऑप्शन का। अब मैं आता हूँ आपका इस वाले टूल्स के ऊपर। तो ये टूल्स को जैसे कि हम लोग सिलेक्ट करेंगे तो इसमें भी मेरा जो जो क्यूब जो है उसका चारों तरफ एक लाइनिंग बन जाएगा। लेकिन इसका काम यह है कि हर एक लाइनिंग को आप सिलेक्ट कर सकते हो। जैसा कि देख सकते हो मैं हर एक लाइन को सिलेक्ट कर सकता हूँ। उसके बाद आप एक चाहे तो पर्टिकुलर एक लाइन को मूव कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हैं एक लाइन को मैं सिलेक्ट किया हूँ और उसको मूव कर रहा हूँ। देख सकते हो मैं इस लाइन को सिलेक्ट किया हूँ, इसको मूव कर रहा हूँ। आप चाहे तो दोनों लाइन को भी सिलेक्ट कर सकते हो। एक पर टैप करिए, करिए सिलेक्ट करिएगा और दूसरे पर टैप करके रखिएगा तो दोनों सिलेक्ट हो जाएगा। मैं थोड़ा सा आप लोगों को दिखाता हूँ, थोड़ा सा मैं इसको जैसे कि इस पर सिलेक्ट किया हूँ मैं, अब इसको मैं मूव कर सकता हूँ चाहे तो। हर मतलब कि इसमें इसका लाइनिंग देख सकते हो, इसमें खुद ही बता रहा है एक लाइनिंग का सिंबल आता है, तो एक लाइन को आप मूव कर सकते हो। अच्छा, यहाँ पर मैं एक लाइन को सिलेक्ट करता हूँ, एक लाइन को सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं पहले, ये वाली लाइन को मैं सिलेक्ट करके जैसे ही क्रॉस पर क्लिक करता हूँ ये पार्ट मेरा पूरा डिलीट हो जाता है। देख सकते हो ये पार्ट मेरा पूरा डिलीट हो चुका है। यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा तो इधर का पार्ट मेरा जो है पूरा डिलीट हो जाएगा। मैं थोड़ा सा अंडू कर लेता हूँ इसको। तो इसका ज़्यादा कुछ काम नहीं है, सिर्फ एक लाइनिंग को आप लोग मूव करा सकते हो और चाहे तो डिलीट कर सकते हो। अब मैं बताता हूँ आपका लास्ट टूल के बारे में, इस टूल के बारे में। ये टूल देख सकते हो डॉट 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 का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर जैसे मैं क्लिक किया हूँ और अपना ऑब्जेक्ट को जैसे सिलेक्ट किया हूँ, देख सकते हो मेरा सारा ऑब्जेक्ट का जो कॉर्नर में एक डॉट डॉट करके बन चुका है। तो ये डॉट का क्या काम है, डॉट का भी सेम काम है, आप डॉट को मूव करा सकते हो। जैसे कि पहले मैं लाइनिंग को मूव करा रहे थे, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ डॉट को मूव करा सकते हो। इसमें बेसिकली काम ये होता है, सिर्फ इसे पहाड़ वगैरह के साथ बनाने का काम आता है जब, तो इसको यूज़ किया जाता जाता है, या फिर वाटर वगैरह का कुछ सीन बनाना होता है तो इसको यूज़ किया जाता है। और अगर यहाँ पर आप लोग कट लगाते हो, बहुत सारा कट लगाते हो, तो हर कट का जो जो मेन क्रॉसिंग पॉइंट जो होगा वहाँ वहाँ पर एक एक डॉट बन चुका होगा। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना। मेरा सिर्फ काम था एक हिंट देना आप लोग को कि क्या कौन सा टूल्स क्या क्या काम आता है, बाकी एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट आप लोगों को ही करना है। और यहाँ पर भी डिलीट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है आप लोग को। एक एक डॉट पर क्लिक करके आप डिलीट का ऑप्शन मारेंगे तो डिलीट हो जाएगा। आप चाहे तो दो दो डॉट को भी आप चाहे तो मूव करा सकते हो। पहला पर क्लिक करना है आपको, दूसरा पर टैप करके रखना है तो दोनों सिलेक्ट हो जाएगा। दोनों सिलेक्ट होने के बाद आप लोग मूव करा सकते हो, या दोनों को डिलीट का ऑप्शन जो क्रॉस वाला जो, जो ऑप्शन है उसको सिलेक्ट करके आप लोग चाहे तो डिलीट भी कर सकते हो।
जैसा कि देख सकते हो मैं दोनों को सिलेक्ट किया हूँ, दोनों को मूव कराता हूँ और ये दोनों मेरा मूव होता है। ये मैं एक पर सिलेक्ट किया हूँ और इसको डिलीट किया हूँ तो इस वाला पार्ट का इधर का जितना मेरा पार्ट है सारा डिलीट हो चुका है। तो इसी तरीके से आपका डिलीट एंड मूव का काम होता है। तो ये चारों जो टूल्स था अपना बॉक्स वाला टूल्स, इसके बारे में सारा कुछ जानकारी दे दिया हूँ मैं। और नेक्स्ट पार्ट में मैं आप लोगों का कैमरा एंड लाइटिंग वगैरह का सारा का मैं एक Tutorial लेकर आऊँगा। और हो सके तो मैं एनिमेशन, आपका एनिमल एनिमेशन को कैसे इंक्रीज़ किया जाए, जैसे कि हम लोग स्केच फैब से अगर डाउनलोड करते हैं अपना एनिमेटेड एनिमल तो उसका बहुत एनिमेशन बहुत ज़्यादा कम होता है, तो उसको कैसे बढ़ाया जाए वो चीज़ के बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरा डिटेल में आप लोग को बताऊंगा। अगर आप लोग कमेंट करते हो कि नेक्स्ट पार्ट में लेकर आओ तो ज़रूर लेकर आऊँगा। अगर उतना ज़्यादा कमेंट नहीं आया तो मैं, मेरा ख्याल से कि आप लोग समझ गए होंगे, मेरा, मैं इतना वीडियो छोड़ चुका हूँ कि आप लोग उससे सीख ही गए होंगे। और अगर आप लोग को नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो कमेंट कर देना और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना और लाइक तो वीडियो को ज़रूर से करना, लाइक किए बगैर तो जाना मत। तो मिलता हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। और जो लोग भी नए हो तो प्लीज़ मेरा animal crossing fountain कैसे बनाया हूँ मैं, मेरे वीडियो सेक्शन में जाकर देख सकते हो आप लोग।